कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ईजीआर सिस्टम भी लगा के कूलेंट सिस्टम को बेहतर तरीके से ध्यान में रखते हुए इस ट्रैक्टर के अंदर तीन तरह के कूलेंट सिस्टम ऑफ़र किए हुए हैं।
में दे दिया है।
जैसे कि पहला आप देख रहे हैं, यहाँ पर डीजल कूलेंट सिस्टम लगा हुआ है। इसके ठीक पीछे आपको जो है इंटर कूलेंट देखने के लिए मिल जाता है और उसके पीछे आपको जो है इस ट्रैक्टर का रेडिएटर, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन लंबे समय तक ठंडा रह के बेस्ट तरीके से परफॉर्म में फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट की यदि हम बात करें तो कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में हैवी ड्यूटी क्रॉस वाली फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट दी हुई है, जो कि हब रिडक्शन के साथ में आती है।
इस ट्रैक्टर करता है।
और इस तरह की जो फोर व्हील ड्राइव की शाफ्ट है किसान भाइयों, खेती किसानी से लेकर ट्रांसपोर्टेशन तक के वर्क में हैवी ड्यूटी बेस्ट तरीके से कामों के लिए यूज किसानों के कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर सस्पेंडेड टाइप पैडल दिए जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर heavy duty company fitted double distributor valve offer करती है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में रिवर्सिबल प्लाऊ, एमबी प्लाऊ जैसे बड़े बड़े संयंत्रों को बड़ी आसानी के साथ में ऑपरेट कर पाएंगे।
की जाती है। कंपनी हुए हैं। इस ट्रैक्टर पाएँगे।
इंडिया का सबसे ज़्यादा हैवी ड्यूटी मजबूत महंगा प्लेनेटरी हब रिडक्शन वाला जो है रेयर एक्सल यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ कंपनी ने यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर की फेंडर वगैरह की एडजस्टिंग के लिए, कैनोपी वगैरह इंस्टॉलेशन के लिए जो है आपको प्रोविजनल पॉइंटिंग भी ऑफर की हुई है।
कंपनी ने जो
जो है इस ट्रैक्टर के अंदर मल्टी एडजस्टेबल स्टीयरिंग ऑफर की हुई है, जिसे हर इंसान अपनी कद काठी के हिसाब से एडजस्ट कर। नमस्कार दोस्तों, आज की फिर एक नई शानदार वीडियो में स्वागत है आप सभी का।
कर सकता है।
दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं इंडिया में रिसेंटली लॉन्च शानदार फीचर्स के साथ में आने वाले जॉन डियर के लेटेस्ट ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो, जिसके अंदर कंपनी ने CRDI इंजन का उपयोग किया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर स्टैंडर्ड और इको का मोड दिया हुआ है। दोस्तों इससे जो है जब आप इस ट्रैक्टर में हैवी इंप्लीमेंट वगैरह चलाते हैं उस समय जो है आप इस ट्रैक्टर के अंदर स्टैंडर्ड मोड का उपयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ इको का उपयोग करके जो है आप इस ट्रैक्टर में कम लोड वाले काम कर सकते हैं, जैसे कि ट्रॉली वर्क हो गया, कल्टीवेटर वगैरह जब आप फंसा के इस ट्रैक्टर में चलाते हैं तो इको मोड में चलाने से आपका जो है कम फ्यूल कंजप्शन के अंदर बेस्ट पावर परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों ऐसे ही शानदार शानदार फीचर्स कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर दिए हुए हैं, जिसकी आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर क्या और अपग्रेडेड फीचर्स इस ट्रैक्टर के इंजन में इन्हेंस करके दिए हुए हैं उसके बारे में। सबसे पहले तो आप ये देखिए कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ईजीआर सिस्टम लगाया हुआ है। दोस्तों ईजीआर सिस्टम की जो वर्किंग होती है, जो इस ट्रैक्टर के इंजन से निकलने वाली विषैली हवा होती है या साइलेंसर के माध्यम से, उसे ईजीआर के माध्यम से एयर फिल्टर से फिल्टर करके इस ट्रैक्टर के इंजन में वापस भेजी जाती है, जिससे ट्रैक्टर का इंजन बेस्ट पावर परफॉर्मेंस के साथ में हाई टॉर्क सेम टाइम में प्रोड्यूस करके देता है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर लगभग लगभग जो है आपको यदि हम बात करें टॉर्क को लेके तो इस ट्रैक्टर में करीब करीब जो है आपको 230 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क देखने के लिए मिलेगी। चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर में यदि हम इंटर कूलेंट वगैरह को लेके कंपनी ने किन किन कूलेंट सिस्टमों का जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ध्यान रखा हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर में जो है डीजल कूलेंट लगा हुआ है दोस्तों।
डीजल कूलेंट की भूमिका ये होती है, इस ट्रैक्टर का इंजन जो है जितना ज़्यादा ठंडा रहेगा किसी भी कंपनी का ट्रैक्टर का दोस्तों, उस डीजल को बर्न करने में आसानी होती है और वह जो डीजल है अच्छी तरीके से बर्न हो पाता है, जल पाता है, जिससे ट्रैक्टर का इंजन बेस्ट परफॉर्मेंस आपको देने वाला है। साथ ही साथ कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में ऑयल वगैरह को ठंडा रखने के लिए और अन्य एलिमेंट्सों को ठंडा रखने के लिए इसमें जो है इंटरकूलेंट लगा के दिया हुआ है और इंजन के लिए कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर काफ़ी बड़े रेडिएटर का उपयोग किया हुआ है। बैटरी के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंडिया के सबसे ज़्यादा लीडिंग ब्रांड 12 वोल्ट अठासी एच के साथ में आने वाली एक्साइड कंपनी की बैटरी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर भी ऑफर किया हुआ है। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर जो आपको अल्टरनेटर देखने के लिए मिलता है 12 वोल्ट चौवन एमपीएल का कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर जो है अल्टरनेटर लगाया हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर डबल यानी कि रैंडम पंप देखने के लिए मिलते हैं, जो कि लगभग लगभग 35 से 40 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल की सप्लाई देने वाले हैं, जिससे आपको पावर स्टीयरिंग के बगैर और हाइड्रोलिक के साथ साथ पावर स्टीयरिंग भी में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ कंपनी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट समय का जो है इसके अंदर ब्रीजर सिस्टम भी लगा के दिया हुआ है। इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों आपको 12 वोल्ट 2 किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर कंपनी ने जो बोनट है काफ़ी शानदार तरीके से आपको सिंगल पीस बोनट देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर जो इस ट्रैक्टर का बोनट है डबल साका फोल्डर बार के साथ में आता है। दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं इंडिया में recently launch John Deere company की तरफ से आने वाला जॉन डियर का चौवन जीरो पाँच फोर व्हील ड्राइव, जिसको कंपनी ने इंडिया में C I D I engine के साथ में लॉन्च किया है। और इस ट्रैक्टर के अंदर लुक भी में आपको काफ़ी ज़्यादा इन्हेंसमेंट देखने के लिए मिल जाता है। इस ट्रैक्टर की लाइट्स वगैरह आपको अब एलईडी टाइप देखने के लिए मिलेगी। साथ ही चौवन जीरो पाँच फोर व्हील ड्राइव की आपको बैजिंग मिल जाती है। जाली का कॉम्बिनेशन कंपनी ने काफ़ी बेहतर तरीके से किया हुआ है, जिसके इस ट्रैक्टर के रेडिएटर में पर्याप्त मात्रा में हवा लगने वाली है। इस ट्रैक्टर के अंदर यदि हम फ्रंट बम्पर को लेके बात करें तो हैवी ड्यूटी कंपनी फिटेड जो है आपको इस ट्रैक्टर में डेढ़ क्विंटल तक का फ्रंट बम्पर देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही साथ टायर वगैरह की यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर एमआरएफ कंपनी के टायर उपलब्ध करा के देती है। और इस ट्रैक्टर का अगला टायर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ग्यारह बीस बाई चौबीस टायर साइज के साथ में देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ पिछला टायर भी जो है आपको इस ट्रैक्टर में एमआरएफ कंपनी का देखने के लिए मिलेगा, जो कि चौदह नौ तीस टायर साइज के साथ में आता है। और इस ट्रैक्टर की जो फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर के सेंटर से अटैच करके जो है इस ट्रैक्टर की अगली हंडी तक गई है और इसमें जो है फुली प्रोटेक्शन कवर के साथ में इसको पैक करके दिया गया है, जिससे इस ट्रैक्टर की फोर व्हील ड्राइव की शाफ्ट में किसी भी तरह से कंकड़ पत्थर धूल डस्ट जाने का जो खतरा है एकदम खत्म हो जाता है। साथ ही साथ फुट स्टेप पर आपको इस ट्रैक्टर के प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करके दिया जाता है, जैसे कि जॉन डियर के आपको हर एक ट्रैक्टर में देखने के लिए मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ बात करें यदि हम इस ट्रैक्टर में और भी ज़्यादा फीचर्स की, जैसे बात करें दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग की, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर मल्टी एडजस्टेबल स्टीयरिंग ऑफर की हुई है, जिसे हर इंसान अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकता है। लेटेस्ट समय का हर एक फीचर्स कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किया हुआ है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को लेके यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में total digitally type instrument cluster देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर आपको fuel efficiency, tractor temperature, oil temperature, battery service reminder जैसे बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। साथ ही साथ कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर स्टैंडर्ड और इको मोड दिया हुआ है, जैसे कि सी I D I के हर एक ट्रैक्टर में, जॉन डियर के सी I D I engine के साथ में आने वाले हर एक ट्रैक्टर में देखने के लिए मिल जाते हैं। ड्राइवर के राइट तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के डीसी और पीसी लीवर देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर डबल डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब का सेपरेट लीवर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का मेन गियर देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर आपको मेन तीन और एक रिवर्स का और साथ में पार्किंग गियर देखने के लिए मिलेगा। पैडल के अंदर यदि हम बात करें, सस्पेंडेड टाइप पैडल, ऑयल में डूबे हुए जो है आपको ट्रैक्टर के अंदर ब्रेक देखने के लिए मिलेंगे। और ड्राइवर के लेफ्ट तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर में पीटीयू का इंडिपेंडेंट यानी कि सेपरेट क्लच देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ 540 नॉर्मल और 540 ई जैसे गियर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ए बी सी डी तीन तरह के गियर देखने के लिए मिल जाते हैं। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर यदि हम बात करें टोटल जो है आपको 12 फॉरवर्ड 3 रिवर्स और 12 फॉरवर्ड 4 रिवर्स हर एक गियर ऑप्शंस के साथ में आने वाला ट्रैक्टर देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर के आरपीएम वगैरह की, तो इस ट्रैक्टर का जो इंजन है 2200 रेटेड आरपीएम तक वर्क करता है। आए और साथ ही साथ डैशबोर्ड के बाजू से जो है आपको इस ट्रैक्टर में 12 वोल्ट की मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का मोबाइल स्टोरेज बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों अब हम चलते हैं इस ट्रैक्टर में पीछे की तरफ बात करेंगे और भी ज़्यादा शानदार फीचर्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 लीटर तक का वाटर स्टोरेज जो है कंपनी ने ड्राइवर के लेफ्ट साइड जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किया हुआ है। साथ ही साथ फेंडर के नीचे जो आपको गैप देखने के लिए मिलेगा, काफ़ी शानदार गैप जो है कंपनी ने बरकरार रखा हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर के फेंडर पर्लिंग वगैरह जैसे कामों को करते समय नहीं बुझने वाले। पिछले हिस्से भी में फीचर्स की यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंडिया का सबसे ज़्यादा महंगा मजबूत प्लेनेटरी हब रिडक्शन वाला रियर एक्सल देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर जो है कंपनी ने हर एक चीज़ की प्रॉपर प्रोविजनल पॉइंटिंग जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर की हुई है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लिफ्टिंग की बात करें, 2200 से 2500 केजी की बेहतर क्षमता वाली कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्ट ऑफर की हुई है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल मिल जाते हैं और 4 डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब वाला ऑप्शन भी जो है आप इस ट्रैक्टर के अंदर ले सकते हैं। साथ ही साथ फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर 71 लीटर की देखने के लिए मिल जाती है, जिसके अंदर कंपनी ने इस बार एनहेंसमेंट किया हुआ है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार मिलेगा। साथ ही साथ टापलिंग वगैरह के लिए 3 पॉइंट कंपनी ने दिए हुए हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। और यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में स्टेप बार काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी प्रीमियम क्वालिटी के दिए हुए हैं।
जिन्हें एडजस्ट करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों ये ट्रैक्टर आता है तिरसठ हॉर्स पावर के साथ में। इस ट्रैक्टर में मिलता है संतावन हॉर्स पावर का multi gear speed with reverse PTO, जो कि अपनी सेगमेंट में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त शानदार परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। और इस ट्रैक्टर में जो है आपको यहाँ पर चौकोर वाली बैक हेलोजन लाइट देखने के लिए मिलेगी, साथ ही number plate with indicator company fitted जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये था जॉन डियर की तरफ से इंडिया में रिसेंटली लॉन्च जॉन डियर की तरफ से आने वाला जॉन डियर का चौवन जीरो पाँच फोर व्हील ड्राइव। कैसा लगा आपको ये full detail review video comment करके बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय जवान जय किसान।